नमस्कार, DNP India में आपका स्वागत। मैं हूं आपके साथ राहुल चौधरी। उत्तर प्रदेश में विधानसभा उपचुनाव की तारीख अभी घोषित नहीं की गई है, लेकिन सूबे में राजनीतिक गतिविधियां तेज हो गई हैं। सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हैं। बात चाहे एनडीए की हो या फिर इंडिया गठबंधन की, 10 की 10 सीटों पर जीतने का दावा किया जा रहा है। जिन सीटों पर उपचुनाव होना है, सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ वहां वहां जाकर जनसभा कर रहे हैं, अपनी पार्टी और घटक दलों के नेताओं से बातचीत कर रहे हैं, रणनीति बना रहे हैं। मीरापुर विधानसभा पर RLD का चुनाव लड़ना लगभग तय है। वहां केवल उम्मीदवार की औपचारिक घोषणा होनी बाकी है। RLD के मुखिया jayant chaudhary भी 8 तारीख को मीरापुर जाएंगे और आगामी उपचुनाव को लेकर अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। अभी तक मीरापुर, खैर और गाजियाबाद सीट पर RLD का दावा माना जा रहा था, लेकिन अब मुरादाबाद जिले की कुंदरकी विधानसभा सीट को लेकर भी काफी कुछ कयास लगाए जा रहे हैं। वहां एक तरफ उपचुनाव के लिए BJP नेताओं ने अपनी दावेदारी को मजबूत करने के प्रयास शुरू कर दिए हैं। टिकट के दावेदारों की भागदौड़ तेज हो गई है। वहीं दूसरी तरफ UP की इस विधानसभा सीट का उपचुनाव BJP के लिए बड़ी चुनौती बना हुआ है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 2 सितंबर को मुरादाबाद के आर्यभट्ट इंटरनेशनल स्कूल में बेरोजगारों को नियुक्ति पत्र देने पहुंचे थे, जहां उन्होंने जनसभा को भी संबोधित किया और पार्टी के पदाधिकारियों के साथ बैठक कर जीत का मंत्र दिया और संगठन के लोगों में जोश भरने का काम भी किया। आपको बता दें कि BJP नेता रामवीर सिंह और दिनेश सिंह कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलने के लिए लखनऊ गए थे। दोनों नेता कुंदरकी विधानसभा उपचुनाव में टिकट के दावेदार माने जा रहे हैं। लोग इसको लेकर तरह-तरह के कयास लगा रहे हैं। इसी प्रकार अन्य नेता भी अपने दावेदारी मजबूत करने में जुटे हैं। लेकिन BJP के एक वर्ग का मानना है कि पार्टी के वरिष्ठ नेता RLD के लिए भी मैदान खाली कर सकते हैं। रामपुर जिले की स्वार विधानसभा सीट पर उपचुनाव में किया गया प्रयोग मुरादाबाद में भी हो सकता है। स्वार सीट BJP ने अपने सहयोगी अपना दल को दे दी थी और मुस्लिम प्रत्याशी के मैदान में उतरने से जीत मिल गई थी। BJP यहां भी ऐसा ही कदम उठा सकती है। यहां पर RLD के दो नेताओं के नाम चर्चा में हैं। मुरादाबाद BJP प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी का गृह जनपद है, इसीलिए कुंदरकी उपचुनाव पार्टी के लिए प्रतिष्ठा का सवाल भी बना हुआ है। आपको बता दें कि कुंदरकी विधानसभा की सीट 1967 में अस्तित्व में आई थी। इसके बाद 15 बार विधानसभा चुनाव हुए। अभी तक के राजनीतिक इतिहास में BJP के प्रत्याशी चंद्र विजय सिंह ने सिर्फ एक बार उन्नीस सौ तिरानवे में जीत हासिल की थी। चंद्र विजय 18 महीने ही विधायक रह पाए थे। इसके बाद कुंदरकी विधानसभा की सीट पर सपा और बसपा का ही कब्जा रहा है।
कुंदरकी सीट पर ज्यादातर मुस्लिम प्रत्याशी ही जीतते रहे हैं, क्योंकि इस सीट पर करीब पैंसठ फीसदी मुस्लिम मतदाता हैं। BJP ने कुंदरकी विधानसभा के लिए पार्टी के नेता रामवीर सिंह को भी दो बार चुनाव लड़ाया। उन्होंने दोनों बार काफी प्रयास किया, लेकिन चुनाव जीतने में कामयाब नहीं हो सके। 2022 में BJP ने यहां से कमल प्रजापति को प्रत्याशी बनाया था, लेकिन कमल भी जीत की दहलीज से काफी दूर रहे। यहां सपा के जियाउर रहमान बर्क ने जीत हासिल की थी और अब उनके संभल से सांसद बनने के बाद यह सीट खाली हो गई है और अब यहां पर उपचुनाव होना है। इसीलिए सियासी गलियारों में इस तरह की चर्चाएं हैं कि BJP ये सीट अपनी सहयोगी राष्ट्रीय लोकदल को दे सकती है और यहां से किसी मुस्लिम प्रत्याशी पर दांव खेला जा सकता है। अगर ऐसा हुआ तो संभावनाएं हैं कि BJP RLD गठबंधन इस सीट पर कमाल दिखा सकता है। बहरहाल जो भी होगा उसका रहेगा इंतजार। अभी के लिए इतना ही। आप देखते रहें DNP India. नमस्कार।